दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का क्रिप्टो करेंसी की दुनिया में स्वागत है। और आज का ये वीडियो फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, खासकर जो लोग क्रिप्टो करेंसी या Bitcoin में काम करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स सबसे पहली जो न्यूज़ इंपॉर्टेंट हम लेकर के आए हैं सभी Bitcoin होल्डर्स के लिए, अगर आप भी Bitcoin में बिलीव करते हैं और Bitcoin को होल्ड करते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। सबसे पहली जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, आपने Bitcoin के बारे में तरह-तरह की बातें सुनी होंगी, बहुत सारे तरह के प्राइस प्रेडिक्शन भी निकल करके आते हैं और हो सकता है कि जो प्राइस प्रेडिक्शन किसी ने किया हो बहुत बार सही भी हुआ है, लेकिन हो सकता है बहुत बार गलत भी हुआ हो। लेकिन फाइनली अगर हम बात करें, अगर आप लॉन्ग टर्म होल्डर हैं, दो साल, तीन साल, चार साल, पाँच साल, तो फाइनली अभी तक इतिहास भी गवाह है कि यहाँ पर Bitcoin सभी होल्डर्स को प्रॉफिट ही देता है, लॉस नहीं होता है। लेकिन अगर हम शॉर्ट टर्म में बात करें तो Bitcoin हो या क्रिप्टो करेंसी हो या ऑल्ट coin हो, मैक्सिमम फ्लक्चुएशन भी इसमें सबसे ज़्यादा होता है, लेकिन नीचे भी आता है तो ऊपर भी जाता है। पंपिंग और डंपिंग सबसे ज़्यादा क्रिप्टो करेंसी में ही होती है। अगर हम बात करें यहाँ पर Bitcoin के बारे में तो आपने तरह-तरह के टाइटल भी देखे होंगे, सुने होंगे और स्टडी भी आपने किया होगा कि मीडिया ने कितने गलत तरीके से यहाँ पर Bitcoin के बारे में भी बोला कि Bitcoin होल्डर्स को 10 साल की जेल हो जाएगी, Bitcoin के मालिक तो एक्सपायर हो गए, और आपने सुना होगा Bitcoin से लोगों बर्बाद हो गए। यहाँ पर तरह-तरह के Bitcoin के बारे में लोगों ने कमेंट किए हैं। लेकिन अगर फाइनली आज हम बात करें तो Bitcoin कहाँ पर था 2-3 साल पहले, 4 साल पहले, 2015 की बात करें, 2016 की बात करें, और आज फाइनली Bitcoin कहाँ जा कर के आया है। और पिछले बुल रन में आप सभी को याद ही है कि 15 लाख को भी Bitcoin ने टच किया था। तो फाइनली अगर हम बात करें शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग में 1 साल, 6 महीने, 2 महीने में आपको प्रॉफिट लॉस तो हो सकता है, नो डाउट, लेकिन अगर आपने जिस तरीके से एफडी करते हैं या किसी इंश्योरेंस पॉलिसी करवाते हैं या कोई भी बैंक्स में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं या कोई भी आप फ्लैट बाई करते हैं या कोई प्लॉट बाई करते हैं, आप लॉन्ग टर्म के विजन से इन्वेस्टमेंट करते हैं, चाहे वो सिल्वर हो या गोल्ड हो या कोई भी प्रॉपर्टी में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, तो आपने लॉन्ग टर्म का विजन रखा और उसमें आपको मैक्सिमम प्रॉफिट मिलने के जो चांस हैं वो हमेशा ज़्यादा से ज़्यादा होते हैं। उसी तरीके से क्रिप्टो करेंसी भी एक बहुत ही ज़बरदस्त इस समय जो प्रेजेंट टाइम में Bitcoin है, क्रिप्टो करेंसी है, जो ऑल्ट coin है, वो भी एक बहुत ही अच्छी शानदार मार्केट यहाँ पर ग्रोथ कर रही है और बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर बहुत ही मोटा पैसा कमाया है, बहुत ही ज़्यादा पैसा कमाया है। लेकिन जिस प्रकार हम एक हर एक business में प्रॉफिट कमाते हैं उसी तरीके से क्रिप्टो करेंसी में भी यहाँ पर नुकसान भी करते हैं और हर एक बिजनेस में प्रॉफिट भी होता है, लॉस भी होता है। प्रॉफिट तभी होगा जब आप उस पर लर्निंग पर फोकस करेंगे। कोई भी बिजनेस है उसके बारे में लर्निंग के फोकस करेंगे, यहाँ पर कोशिश करेंगे सीखने की, समझने की, और उसके बाद में प्रैक्टिकल नॉलेज करेंगे, प्रैक्टिकल करेंगे और उसके बाद में आपको मैक्सिमम प्रॉफिट होने के चांस जो होते हैं वो ज़्यादा होते हैं। और कहीं ना कहीं किसी भी बिजनेस के लिए आपको ट्रेनिंग, सेमिनार्स की ज़रूरत होती है और उसके बाद में यहाँ पर एक्सपीरियंस बहुत ही ज़रूरी मंद होता है। तो उसी तरीके से क्रिप्टो करेंसी में भी अगर आप एक्सपीरियंस हैं, 2-3 साल एक्सपीरियंस होल्डर हैं, तो कहीं ना कहीं Bitcoin के बारे में आपको बहुत ही ज़्यादा नॉलेज होगी और कहीं ना कहीं आपने प्रॉफिट ज़रूर अर्न किया होगा। तो फाइनली Bitcoin यूजर्स के लिए खुशखबरी ये है कि यहाँ पर जो टॉम ली हैं, अब आप में से हो सकता है बहुत सारे लोग, अगर आप क्रिप्टो करेंसी में काम करते हैं और अगर आपने टॉम ली का नाम नहीं सुना है, इसका मतलब यह है कि आपको क्रिप्टो करेंसी के बारे में, क्रिप्टो इंडस्ट्री के बारे में कहीं ना कहीं कम नॉलेज है। जी हाँ, टॉम ली एक बहुत ही बड़े जो फंड स्टार हैं, यहाँ पर बहुत बड़ी-बड़ी कंपनीज भी हैं इनकी और कहीं ना कहीं Bitcoin के बहुत बड़े इन्वेस्टर भी हैं और साथ में बहुत ही कई साल से यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी में काम कर रहे हैं, 5-6 साल हो चुके हैं इनको और कई बार इन्होंने अपना प्राइस प्रिडिक्शन दिया है और वो ऑलरेडी हिट हुए हैं। इस बार जो यहाँ पर प्राइस प्रिडिक्शन इनका निकल करके आ रहा है वो 2019 के एंड तक यहाँ पर जो प्राइस प्रिडिक्शन इन्होंने किया है वो 40,000 डॉलर का किया है। जी हाँ, अगर हम आईएनआर की बात करें तो 28 लाख रुपए का इन्होंने बताया है। मतलब अगर टॉम ली जी की बात यहाँ पर सही हो जाती है तो जो पिछला ऑल टाइम हाई था 15 लाख रुपए का Bitcoin, वो डबल आप मान सकते हैं, क्योंकि 28 लाख रुपए का इन्होंने अपना प्राइस प्रिडिक्शन कर दिया है। तो ये प्राइस प्रिडिक्शन सही होता है या नहीं होता है ये तो आने वाला टाइम ही बताएगा। आप क्या सोचते हैं कि 2019 तक एंड तक कितना प्राइस Bitcoin का हो सकता है, आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगली खबर फ्रेंड्स, बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज लेकर के आए हम वेनेजुएला कंट्री से। आपको पता है वहां के जो प्रेसिडेंट हैं मिस्टर माडुरो जी, आपको भी पता होगा, उन्होंने जो अनाउंसमेंट अभी लेटेस्ट किया है कि वहां पर PetroCoin चल रहा है, उसके बाद में उनका एडॉप्शन भी कर रहे हैं। लेकिन जो फाइनली अभी इन्होंने जो प्रेसिडेंट है यहाँ पर माडुरो जी, इन्होंने एक बहुत ही ज़बरदस्त ऑर्डर दिया है सभी सेंट्रल बैंक्स को, मतलब जितने भी वहां पर बैंक्स हैं उनको ऑर्डर दे दिया है कि आपको PetroCoin एडॉप्ट करना ही पड़ेगा। मतलब बैंक्स में कोई भी क्रिप्टो करेंसी का यूजर हो, जो भी होल्डर है क्रिप्टो करेंसी का, PetroCoin का, वो उस coin को लेन देन कर सकता है, डिपॉजिट विड्रॉल कर सकता है।
और बैंक्स को यहाँ पर एडॉप्ट करना ही पड़ेगा, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर यहाँ पर जो प्रेसिडेंट है मादुरो जी, उन्होंने यहाँ पर ऑर्डर दे दिया है। तो ये कितनी बड़ी बात है। PetroCoin हो सकता है बहुत सारे लोग ना जानते हो, PetroCoin एक क्रिप्टो करेंसी है, जैसे Bitcoin है, लाइट कॉइन है, इथेरियम है और बहुत सारे क्रिप्टो करेंसी हैं, उसी तरीके से PetroCoin है जो कि ये वेनेजुएला कंट्री का coin है और उस कंट्री में ये coin बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से रन कर रहा है। तो कितनी अच्छी बात है कि प्रेसिडेंट भी अब क्रिप्टो करेंसी के साथ में हो चुके हैं। अगली खबर फ्रेंड्स जो हम लेकर के चलते हैं आपको लाइट कॉइन के बारे में। ऑलरेडी हमने light coin free Telegram channel में वहां पर हमने सिग्नल दिया था और 18% का प्रॉफिट भी हुआ था। और जिन भाइयों ने, जिन यहाँ पर अपनी फैमिली में जिसने भी इन्वेस्टमेंट किया, अगर आपने प्रॉफिट लिया है तो बहुत ही अच्छी बात है, आपको बधाई हो। और सबसे बड़ी खास बात क्या कि लाइट कॉइन के बारे में मैं बहुत पहले बता चुका हूं, एक दो साल से बता रहा हूं। अगर हमारे वीडियोस देखते हैं तो हो सकता है हमने मेंशन किया हो लाइट कॉइन के बारे में भी, और 2 दिसंबर को भी यहाँ पर हमने मेंशन किया था जब लाइट कॉइन का प्राइस सिर्फ और सिर्फ 28 से 30 डॉलर का था। ठीक है फ्रेंड्स, तो लाइट कॉइन ऑलरेडी बहुत ही अच्छा प्रॉफिट दे चुका है। अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया है तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं किया है तो यहाँ पर एक मौका और मिला है। क्यों? उसका बहुत बड़ा रीजन है, अभी हाफिंग आने वाली है 5 अगस्त को। जी हाँ, लगभग एक महीने के बाद में हाफिंग है लाइट कॉइन की। तो यहाँ पर जो उम्मीद है लाइट कॉइन की वो बहुत ही अच्छा आपको प्रॉफिट दे सकता है। लेकिन इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपनी खुद की रिसर्च ज़रूर करें, क्योंकि इसमें प्रॉफिट या लॉस आपका दोनों है। जी हाँ, तो लाइट कॉइन के बारे में हम बात कर लेते हैं। Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Ripple, ये चार पांच जो ऐसे coin है, लाइट कॉइन को एक पेमेंट मोड में बहुत ही जगह यूज किया जा रहा है। और फाइनली जो न्यूज निकल करके आ रही है कि वो 39,000 मर्चेंट्स, मतलब उनतालीस हजार मर्चेंट क्या कर सकते हैं, यहाँ पर लाइट कॉइन को एडॉप्ट कर सकते हैं एज ए पेमेंट मोड। बहुत ही बड़ी बात है। और ऑलरेडी लाइट कॉइन बहुत ही बड़ी-बड़ी कंपनियों में, बहुत बड़े मॉल में, शोरूम में, हर जगह ये एडॉप्ट होता है मैक्सिमम। और लाइट कॉइन का एडॉप्शन बहुत ही ज़्यादा है, बहुत ही दमदार प्रोजेक्ट है, बहुत ही स्ट्रांग प्रोजेक्ट है, सॉलिड coin है। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं तो बाई करके होल्ड कर सकते हैं। जी हाँ, तो लाइट कॉइन आपको प्रेजेंट में यहाँ पर अभी 120 डॉलर के आसपास चल रहा है और आने वाले टाइम में आपको एक अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है। अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर फिर से एक Bitcoin की प्राइस प्रिडिक्शन निकल करके आई है। जी हाँ, यहाँ पर जो गैलेक्सी डिजिटल एक बहुत बड़ी फर्म है, इन्वेस्टमेंट फर्म है, इनके जो यहाँ पर फाउंडर हैं माइक जी। जी हाँ, इनका नाम है M I K E Mike.
इन्होंने जो Bitcoin का प्राइस प्रेडिक्शन यहाँ पर किया है, जो इनका मानना है कि अगर जो Bitcoin यहाँ पर क्रिप्टो करेंसी है, जितने भी बैंक्स हैं वर्ल्ड वाइड, अगर जो बैंक यहाँ पर हम लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं बैंक्स में, तो वो कहीं भी इन्वेस्टमेंट करती हैं जितनी भी बैंक्स हैं, तो जो बैंक्स हैं अगर वो अपना इन्वेस्टमेंट क्रिप्टो करेंसी में शुरू कर दें तो बहुत ही जल्द Bitcoin का प्राइस चालीस हज़ार डॉलर के पार हो जाएगा। ये कहना है माइक जी का, जो कि फाउंडर हैं गैलेक्सी डिजिटल कंपनी के। जी हाँ, बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है Bitcoin होल्डर्स के लिए, क्योंकि ये बहुत बड़े एक्सपर्ट्स हैं, कोई छोटे-मोटे लोग नहीं हैं, कोई ऐसा नहीं है कि वेल एक्सपीरियंस्ड नहीं है, बहुत ही ऑलरेडी अच्छे एक्सपीरियंस होल्डर हैं, बहुत ही अच्छी नॉलेज रखते हैं क्रिप्टो करेंसी का, और ऐसे ही ये लोग प्रेडिक्शन नहीं कर रहे हैं। मे बी आई होप चालीस हज़ार डॉलर को भी टच कर सकता है। कोई नहीं जानता है कितना Bitcoin चला जाएगा, क्योंकि जब पैंतीस सौ चार हज़ार था तो कोई कह रहा था दो हज़ार सपोर्ट लेवल है, कोई कह रहा था पंद्रह सौ, कोई कह रहा था एक हज़ार, और बहुत सारे लोग ऐसे भी बोल रहे थे कि Bitcoin पॉन्जी स्कीम है, डूब जाएगा, बर्बाद कर देगा। जी हाँ, लेकिन फाइनली Bitcoin Bitcoin है और उसने जंप लगाई और तेरह चौदह हज़ार डॉलर को छुआ। अभी फाइनली ग्यारह हज़ार साढ़े ग्यारह हज़ार डॉलर के आसपास चल रहा है। अब हम बात कर लेते हैं, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग न्यूज़ है, क्योंकि मैं ऑलरेडी शेयर करता रहता हूं कि जो शेयर मार्केट है, स्टॉक मार्केट है, वो भी अब अपना इंटरेस्ट क्रिप्टो करेंसी की तरफ दिखा रहे हैं। क्यों? सबसे बड़ा रीजन उसका है ट्रेडिंग वॉल्यूम बहुत ही ज़्यादा होती है, प्रॉफिट बहुत ज़्यादा मिलता है, फीस बहुत ज़्यादा मिलती है, इसकी वजह से। तो मैं आपको बताऊं, एक ऐसा स्टॉक exchange है गिब्राल्टर स्टॉक exchange. जी हाँ, गिब्राल्टर स्टॉक exchange, उन्होंने एक अलाउ दिया है, परमिशन किया है जितनी भी कंपनी है, जितने भी exchange हैं, कि वो भी अपने जो सिक्योरिटी टोकन है उनको हम अपने exchange पर लिस्ट कर सकते हैं, उनकी बाइंग सेलिंग आप कर सकते हैं डॉलर से, यूरो से, दिनार से, और जो Bitcoin है उससे भी कर सकते हैं जितने भी सिक्योरिटी टोकन है। तो कहीं ना कहीं हम सभी क्रिप्टो करेंसी यूजर्स के लिए ये खुशखबरी है कि अब स्टॉक मार्केट, शेयर मार्केट भी क्रिप्टो करेंसी में आ रहे हैं। तो यही थी फ्रेंड्स आज की न्यूज़। आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर पसंद आया है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा कि आज की सबसे अच्छी न्यूज़ आपको कौन सी लगी। और अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि सभी लेटेस्ट अपडेट हम शेयर करते रहते हैं। कमेंट में आपको लिंक मिल जाएगी। और हाँ, अगर आपने अभी तक चैनल नहीं सब्सक्राइब किया है तो ज़रूर कर लीजिए। मिलेंगे बहुत जल्द दूसरी अपडेट के साथ में, तब तक के लिए friends take care, best of luck, have a nice day.